एवाटसब गाईज कैसे हैं आप लोग इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका यूटूब चैनल मोनेटाइज होकर सस्पेंट हो गया है या आपका चैनल मोनेटाइज होने वाला है तो ये वीडियो को सबसे पहले पुरे लाहत तक जरूर देखेगा कि कल एक वीडियो के नीचे कॉमेंट आया था कि भाई मेरा यूटूब चैनल का मोनेटाइज इनेबल हुआ और उसके कल होकर सस्पेंट हो गया और ऐसे अभी बहुत ज्यादा हो रहा है हो क्या रहा है कि कोई भी चैनल अभी मोनेटाइज हो जा रहा है और उसके दो-तीन दिन के बाद जो एसे उसका चैनल सस्पेंट हो जा रहा है कि इस वीडियो में हम आपको यह बताएंगे कि सबसे पहले तो उसे बचना कैसे है कि मेरा एटसेंस अकाउंट अगर मोनेटाइज होने वाला है यूटूब चैनल तुस्से कैसे हम बचे ताकि मेरा चैनल जो होने के बाद एटसेंस सस्पेंट ना हो और साथ में यह भी जाना बहुत जरूरी है कि आखिर वह सस्पेंट होता क्यों है तो वीडियो को पुरेला तक जरूर देखिएगा गाईज उससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट कर लेकि चैनल पर नहीं है तो चैनल को सबस्क्राइब ज जो कोमेट आप यहां पर इस्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह बोले थे कि मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ है और कल होकर वह जो एसो सस्पेंट हो गया है कहने का मतलब एडसेंस सस्पेंट हो गया है मोनेटाइजेशन डिसेबल हो गया है और रिजन वही आता है कि अब सकती हैो जते हैं कि यहां पर cm 10 इन्वाला बात यह हम करते है कि काफी लोगों का होड़ा है मतलब कि Mys То अब भी मैसेज आ रहे हैं कि भाई मेरा चैनल कल मुनेटाइज हुआ था और आज सस्पेंट हो गया यानि कि मुनेटाइजेशन डिसेबल हो गया तो सबसे बहले हम आपको बाता दे कि नया चैनल जो भी होता है जिसका मुनेटाइजेशन एपलाई करते हैं तो न्यू चैनल एकटर प्रति हो जाता हैं तो क्या होगा कि मुनेटाइज होने के लिए क्रया होगा एधना वीडियो डाले हैं सारे विडियो घो कमगम वीज आते हैं कोई के विडियो के वज़़े से कि या मैहदा घंडे का वासन और 1000 सब्सक्राइबर मिलेगा आपका चेनल का रिखष तरक कर देगा की क्या करने के पता ही मेरा पैसा दालते रहूँ तो आपको ध्यान में रखना होगा कि मानकर चली कि मेरा चैनल अभी मोनेटाइज हो जाता है तो हम क्या करेंगे कि हमारे जितने भी वीडियोज होंगे वो सारे वीडियोज पर जो सीटियार हाई हो जाता है स्वीत की वाँ उँडाय तो आपको जो भी वीडियो ऑता है उस पर एड आता है तो कोई अड देख लेता है तो न्यू चैनल फीक्षब जयाता नहीं आता है इसके वजह से द्युयएं सू इस तो हम क्या करेंगे कि जो भी वीडियो होगा मेरा जो सबसे ज़्यादा चल रहा होगा तो क्या करेंगे उसका नोने स्कीप वाल वीडियो अब होता क्या है कि जब YouTube हमारे चैनल को मॉनेटाइज करता है तो मेरे वीडियो पे जितने सारे उसके बाद ही वो वीडियो आएगा तो नोन एसकीपवल एड तभी यूज कीजिए आप जब आपका चैनल बहुत बड़ा चैनल हो जाएगा अच्छे कासे व्यू जाने लगेंगे तब करना होगा तो आपको सबसे पहले करना क्या होगा कि अगर आपका चैनल मोनेटाइज ह होता है सबसे पहले CTR आपको एडसेंस में चेक करना होगा यूट्यूब पे कावे सारे आपको वीडियो मिल जाएगा कि CTR कैसे देखना है एप्लिकेशन में आपको पेज CTR का आप्शन मिल जाता है वो CTR आपको 10% से उपर नहीं जाने देना है CTR देखना है अगर आपका CTR हाई हो रहा है 10% से तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके यूट्यूब पे चले जाना है के देटर्स iddirio में चले जाना है जहां पर मुनेटाइजाइशन का होता है, सारे विडियो का जो होता है जो कि इसिप वालन नहीं होता है. वो सारे वीडियो का नोन इसकेपबल आड को आप बन्द कर देना है ठीक है उसके बाद अब फिर भी जो है सो काफी लोग को ये करने के बाद भी CTR हाई होता है तो घाइस हम आपको बोलेंगे कि आप सारे वीडियो का जो एसो अब अब कर दीजिए अब यह बली आए कि मुनेटाइशन ओफ कर दीगे तो मेरा अर्णिंग कैसे होगा तो अर्णिंग आप तभी कीजिए जब आपके वीडियो आप डाले और अच्छे वीडियो आने लगे और एक दिन में सारा वीडियो को मिला अच्छे वीडिय आने लगे फिर जो आप वीडियो को यूच किजिए अगर आपका सब कुछ सही चल रहा है और फिर भी सस्पेंट हुआ है तो आप नोन इस्किपबल एड्ट जो होता है वो आप रिमूब कर दीजिए वीडियो मैनेजर में जब जाईएगा जहां पर एडिट होता है क्रिय अब दूसरा बात हम आपको ये बता दे कि अगर आप अपने वीडियो को खुद देखते हैं तो कभी मत देखिएगा नियू यूट्वर को क्या है या जैसे कि हम लोग है तो हमको पता है कि क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे पहले मेरे पास जो इसे दो हम चलाते थे लेकिन होता क्या है कि जब भी कोई यूटुबर होता है जो वीडियो बनाता है नया वला होता है तो क्या करते हैं कि अपना वीडियो खुदी देखते हैं जब भी कोई कॉमेंट करता है तो वीडियो को ओपन करके जाते हैं और वीडियो को रिपलाई देते है और उसके बाद वो लोग क्या करते हैं कि हमेशा अपने वीडियो पर क्लिक करके देखते हैं कि व्यूज क्या हो रहा है तो यह गलती आपको कभी मत करना है अपना वीडियो आपको कभी देखना ही नहीं है और साथ में अगर कोई कॉमेंट करता है उसको रिपलाई देना है त प्ले स्टोर से जाकर Creator Studio को आप डाउनलोड कर लिजिए YouTube के तरब से यह अप्लिकेशन है उसमें जाकर आप यूटूब को पुड़ा जो से एकसेस कर सकते हैं तो यह गलती आप कभी भी मत किजेगा काफी लोग यही गलती करते हैं CTR सब कुछ सही रहता है लेकिन अपना Creator Studio से आप पिन कर लिजिए तो यह सब आपको ध्यान में रखकर चलना होगा अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो कॉमेट आप कर दीजिएगा और अगर आप चाहते हैं कि एक वीडियो बना दे जिसमें हम आपको बता है कि YouTube चैनल मोनेटाइजेशन होने से पहले आपक आपको मिल जाएंगे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलता ही कौन नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक लिए गुडबाय टेक क्यार ख्यार रखिए अपना